सवाल नंबर एक, सबसे छोटा उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए पेंगुइन पक्षी, बी रिया पक्षी, सी शुतुरमुर्ग पक्षी, डी कीवी पक्षी। आपका सही जवाब होगा डी कीवी पक्षी। सवाल नंबर दो, निम्नलिखित में से किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है? आपके ऑप्शन है A nitrogen, B calcium, C phosphorus, D iodine. आपका सही जवाब होगा बी आयोडीन। सवाल नंबर तीन, सबसे बड़ी मानव कोशिका कौन सी है? आपका ऑप्शन है ए लीवर, बी त्वचा, सी प्लीहा, डी डिम्ब। आपका सही जवाब होगा डी डिम्ब। सवाल नंबर चार, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? आपका ऑप्शन है ए 1877 में, बी सत्रह सौ सत्तावन में, सी अठारह सौ पिचासी में, डी अठारह सौ सत्तावन में। आपका सही जवाब होगा डी अठारह सौ सत्तावन में। सवाल नंबर पाँच, कौन सा जानवर अपने पूरे जीवन में कभी पानी नहीं पीता है? आपका ऑप्शन है ए कंगारू, बी कंगारू चूहे, सी दरियाई घोड़ा, डी चूहे। आपका सही जवाब होगा डी कंगारू चूहे। सवाल नंबर छह, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? आपका ऑप्शन है A United Province, B Arya Pradesh, C Awadh प्रांत, डी उत्तरी प्रांत। आपका सही जवाब होगा ए यूनाइटेड प्रोविंस। सवाल नंबर सात, डायनामाइट के आविष्कारक निम्नलिखित में से कौन है? आपका ऑप्शन है A Einstein, B Newton, C Alfred Nobel, D Madame Curie. आपका सही जवाब होगा सी अल्फ्रेड नोबेल। सवाल नंबर आठ, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? आपका ऑप्शन है अ प्रधानमंत्री, बी संसद, सी मुख्य न्यायाधीश, डी राज्यपाल। आपका सही जवाब होगा डी राज्यपाल।